A thin metallic wire having cross section area 10 to the power minus four meter square is used to make a ring of radius 30 centimeter. एक रिंग बना लेते हैं यहाँ पे, ऐसे रिंग हो गया। अभी बोल रहा है इस पे कि टू पाई कुलम चार्ज दे दीजिए, इस रिंग पे ऐसे ऐसे चार्ज दे दीजिए टू पाई कुलम का। ओके, चार्ज दे देते हैं। और इसके सेंटर पे कितना चार्ज रखना है सर? तीस पिको कुलम का रखना है। पिको माने माइनस ट्वेल्व होता है, है ना। तीस गुना दस का पावर माइनस बारह कुलम, पिको कुलम का मतलब ये हो गया। तो पूछ रहा है टेंशन कितना होगा रिंग में, रिंग में टेंशन पूछ रहा है। तो हम इतने किसी छोटा सा, ये बहुत छोटा है लेकिन हम समझने के लिए इतना बड़ा पार्ट ले रहे हैं, इतने रिंग के पार्ट को आप फोकस कीजिए, इतने रिंग के पार्ट को। तो इस रिंग के पार्ट को इसका नाम हम दे देते हैं ए बी। तो बी के नीचे वाला बोल रहा होगा कि इधर आ जा बेटा, और ए के नीचे वाला इधर इसको खींच रहा होगा, तो ऐसे और ऐसे। तो दो मॉलिक्यूल के इधर वाला मॉलिक्यूल ये ए मॉलिक्यूल को अपनी तरफ बुला रहा होगा, उसी को टेंशन बोलते हैं। और बी को जो उसके नीचे का मॉलिक्यूल है ये अपनी तरफ इधर टी खींच रहा है, इसे, इसको टी बोलते हैं टेंशन, राइट। तो ये दोनों मिला के ऐसे, और मान लेते हैं कि ये एंगल यहाँ पे छोटा सा एंगल डी थीटा बनाया है, राइट। इतना समझ में आ गया डी थीटा, ओके। अब इधर एक वर्टिकल लाइन खींचिए, और ये टेंजेंट, चूँकि यहाँ पे टेंजेंट है, और ये एक यहाँ हॉरिजॉन्टल लाइन ऐसे मैं बनाया हूँ और ये वाला लाइन बनाया हूँ, राइट। तो ये डी थीटा है, तो ये आधा एंगल क्या होगा, ये वाला आधा एंगल बता दीजिए क्या होगा, डी थीटा बाई टू हो गया, डी थीटा बाई टू। तो वर्टिकल लाइन देखिए यहाँ वर्टिकल लाइन और रेडियस के बीच एक कितना एंगल है, डी थीटा बाई टू। तो वर्टिकल पे परपेंडिकुलर हॉरिजॉन्टल है और रेडियस पे परपेंडिकुलर टेंजेंट है, तो ये भी एंगल क्या होगा, डी थीटा बाई टू, क्योंकि दो लाइन के बीच वही एंगल होता है जो दोनों के परपेंडिकुलर लाइन के बीच होता है। जैसे ये दो लाइन मैं बना रहा हूँ ऐसे, तो इन दोनों के बीच अगर थीटा एंगल है तो दोनों पे 90 डिग्री ड्रॉ कीजिए, इस पे भी 90 डिग्री एक ड्रॉ करिए और इस पे भी 90 डिग्री एक ड्रॉ कीजिए ऐसे, तो इन दोनों में भी एंगल क्या बनता है, थीटा बनता है। तो यहाँ वर्टिकल और रेडियस में एंगल बना है डी थीटा बाई टू, तो हॉरिजॉन्टल वर्टिकल पे परपेंडिकुलर हॉरिजॉन्टल और रेडियस पे परपेंडिकुलर टेंजेंट, इसमें भी कितना एंगल बनेगा, D theta by two. Okay sir, इतना हम समझ गए कि ये हॉरिजॉन्टल के साथ एंगल बनेगा डी थीटा बाई टू। तो टेंशन का एक कंपोनेंट इधर आएगा T cos D theta by two और नीचे की तरफ कंपोनेंट आएगा T sine D theta by two. वैसे ही इस तरफ से भी नीचे की तरफ कंपोनेंट क्या आएगा, T sine D theta by two. तो ये ब्लैक वाला जो पोर्शन मैं कंसिडर किया हूँ, इस पे नीचे की तरफ क्या दो फोर्स आ गया, T sine D theta by two और फिर से T sine D theta by two.
तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में देखिए आ गया two T sine d theta by two, समझ गए इतना। अभी इसको बैलेंस कौन करेगा, तो सेंटर पे जो चार्ज रखा हुआ है वो इस चार्ज को क्या करेगा, रिपेल करेगा। तो ये वर्टिकली डाउनवर्ड फोर्स और रिपल्सन के चलते वर्टिकली अपवर्ड फोर्स जो आएगा वो इक्वल होना चाहिए। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्सन कितना लगेगा रिंग के उस पार्ट पे, के और क्यू एक सेंटर पे रखा हुआ है वो, और इस रिंग के ऊपर कितना चार्ज आएगा, तो लैम्डा मान लेते हैं चार्ज पर यूनिट लेंथ है, तो इसका लेंथ क्या है आर डी थीटा, तो lambda R d theta ring पे है total charge lambda R d theta, right. Lambda charge per unit length था रिंग का, डिवाइड बाई आर रेडियस का स्क्वायर, क्योंकि ये वाला रेडियस लेना है, इसके और इसके बीच का फोर्स निकालना है मुझे तो, और ये इतना छोटा है कि इसको हम पॉइंट मास कंसिडर कर लेते हैं, डी थीटा बहुत स्मॉल है। क्लियर है। लैम्डा क्या होता है, charge per unit length, length two pi r है, तो क्यू जितना भी रिंग पे दिए हैं अपॉन टू पाई आर के बराबर है लैम्डा। क्लियर। तो सारे वैल्यू को आप सब्सटीट्यूट कीजिए, तो टी इक्वल टू आया K Q naught Q by R square into two pi. Value substitute कर लेते हैं, nine into ten to the power nine, two pi into thirty into ten to the power minus twelve, pico था इसलिए माइनस ट्वेल्व, और जीरो पॉइंट थ्री जीरो का square into two pi, right. तो इसे सॉल्व कर दीजिए, nine into ten to the power minus three into thirty divided by nine into ten to the power minus two, calculation है सिर्फ, तो इसे सॉल्व करेंगे तो थ्री न्यूटन आंसर आ जाएगा इसका। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन था ये, राइट। सिर्फ क्या करना था, इस पे एक स्मॉल पोर्शन कंसीडर करना था, राइट। तो उस पे टोटल डाउनवर्ड फोर्स इधर की तरफ आया था two T sine d theta by two, और इसको इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से इक्वेट कर देना था के क्यू नॉट, और रिंग के ऊपर आएगा लैम्डा चार्ज पर यूनिट, इसका वैल्यू है charge per unit two pi r length, और lambda R d theta, arc length होगा R d theta divide by R square. अब इसको क्या मानना है, पॉइंट मास मानना है, क्योंकि हम बहुत छोटा डी थीटा लिए हैं, इसीलिए मैं पॉइंट मास का फॉर्मूला लगा पाया इधर। अब सब वैल्यू दिया हुआ है, सारा वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दीजिए और टी मिल जाएगा आपको। क्लियर हो गया।